Hello and good morning to all the students. हम कर रहे हैं Class11thThePortraitOfALadyKhushwantSinghComprehension का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम था The Portrait of a Lady, और इसका थर्ड कॉम्प्रिहेंशन पैसेज करेंगे हम। और इस पैसेज की टेक्स्ट को पढ़ते हुए हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा ध्यान देंगे प्रीपोजिशंस पे, क्योंकि ये प्रीपोजिशन स्पेशल पैसेज है, इसमें बहुत सारी प्रीपोजिशंस का राइटर ने यूज़ किया है। तो आइए उनको हम साथ के साथ अंडरलाइन करते हुए चलेंगे। और इसमें राइटर कहते हैं कि माय ग्रैंड मदर, जैसा कि हमने पहले दो पैसेज में देखा था कि ये लेसन उन्होंने अपनी दादी माँ के लिए लिखा है, या कहें तो हम उनकी दादी के प्रति उनका समर्पण है कि कितना वो उन्हें याद करते हैं, कितना वो उनके साथ रहे। My grandmother and I, I यहाँ पे राइटर है, ग्रैंड मदर जो है वो राइटर की ग्रैंड मदर है। वर गुड फ्रेंड्स, दोनों अच्छे दोस्तों की तरह ही साथ रहते थे। My parents left me when they went to live in the city. जैसा कि अक्सर मध्यम वर्गीय परिवारों में होता है कि रोजी रोटी के लिए जब परिवार बाहर जाता है और नए शहर में कोई ज़्यादा उनका अरेंजमेंट नहीं होता, तो वो अपने बच्चे को दादी के पास छोड़ देते हैं। लेफ्ट मीन्स छोड़ना, और शहर जाकर अपना काम स्टार्ट करते हैं। जैसे ही उनका काम ठीक हो जाता है वो दादी और पोते दोनों को अपने साथ ले जाते हैं। And we were constantly, constantly means लगातार, काफ़ी समय तक टुगेदर, एक साथ रहे। She used to wake me up in the morning. सुबह सुबह दादी जो है, यूज्ड टू, यहाँ पे ये टू है ये यूज्ड के साथ लगा है। अगर आप ध्यान से देखें तो यूज्ड टू एक मॉडल है और यहाँ पर टू जो है इसके साथ फिक्स है, इसकी प्रीपोजिशन, इसकी पोजीशन पहले से ही फिक्स कर दी गई है। Up, wake me up, up मैंने ऊपर, वेक अप उठाना, कब, इन द मॉर्निंग। तो एक साथ यहाँ पर तीन प्रीपोजिशंस का जो यूज किया गया है। एंड गेट मी रेडी, मुझे तैयार करती, तैयार क्यों, किस लिए, फॉर स्कूल। तो यहाँ फॉर भी प्रीपोजिशन के रूप में यूज किया गया है। She said her morning prayers, फिर वो क्या करती, उनका रूटीन था कि वो सुबह सुबह, रूटीन मीन्स जो काम हम रोज करते हैं, रोजमर्रा का काम, मॉर्निंग सुबह सुबह प्रेयर करती रहती थी इन अ मोनोटोनस, मोनो का मतलब होता है एक, टोन आवाज, एक ही निरंतर आवाज में, एक ही टोन में, एक ही लय में। जैसे संगीत में गाने होते हैं, म्यूजिक में लय होती है, और वो लय एक ही थी, एक ही लय में रोज की रोज सिंग सॉन्ग गाने की तरह वो अपनी प्रेयर्स को बोलती थी। While she bathed and dressed me, जब वो बाथ कराती थी। अब देखिए बाथ जो है स्नान करना, वैसे तो बाथ एक नाउन है, लेकिन बाथ के साथ ई अगर हम लगा दें बेद बन जाता है, तो वो बेद बन जाती है वर्ब, और वर्ब की यहाँ सेकंड फॉर्म का यूज़ किया गया है। तो और दूसरा क्या करती, ड्रेस, ड्रेस पहनाती ड्रेस्ड, तो पूरा पास्ट टेंस में सिंपल पास्ट जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल होता है, उसके अंदर ये पैसेज लिया गया है। और जैसा ये अभी हमने बात की, फोर यूज़ किया गया है, अप, इन, बहुत सारी प्रीपोजिशंस का राइटर ने यूज़ किया है। ये उनका राइटिंग स्टाइल हो जाता है, लिखने का ढंग। आगे देखिए, इन द होप, और आशा उनको क्या रहती, इन फिर से प्रीपोजिशन आ गई, होप आशा। इस आशा के साथ दादी मुझे रोज प्रेयर सुनाती थी, दैट आई वुड लिसन, मैं ध्यान से सुनूंगा, and get to know it by heart, दिल से मैं उसे याद कर लूंगा। आई लिसन्ड, मैं सुनता था, because I loved her voice, दादी की आवाज़ मुझे बहुत पसंद थी। But never bothered to learn it, लेकिन कभी भी मैंने इसे याद करने पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। बोदर करना, ध्यान देना। अब कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चंस क्या बनते हैं इस चैप्टर के। पहला क्वेश्चन बनता है what is the name of the chapter. ये जो लाइंस हमने अभी पढ़ी हैं किस चैप्टर से ली गई हैं, तो आंसर भी हमारा क्वेश्चन में ही है, the name of the chapter, उसके बाद आ जाएगा is the portrait of a lady. एक पोर्ट्रेट, एक तस्वीर जो ड्राइंग रूम में राइटर के टंगी हुई थी, उसी के ऊपर पूरा का पूरा चैप्टर है। दो चार पंक्तियां उन्होंने अपने दादाजी के बारे में बताई हैं कि कैसे वो लंबे तगड़े सर पे पगड़ी बांधते थे, और फिर उसकी दादी की फ़ोटो है कि बिल्कुल बूढ़ी सी हैं, झुर्रियाँ लगी हुई हैं, पीठ झुकी हुई है, चांदी जैसे बाल हैं। और ये जो क्वेश्चन है ये पाँच नंबर का अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है कि दादी का आप चित्रण कीजिए, चरित्र चित्रण इसको हम बोलते हैं, करेक्टराइजेशन, कि दादी आपको कैसी दिखाई देती थी, दादी के बारे में इस पाठ में आपको क्या पता चलता है। Second question, what is the name of the writer? Answer भी यही है, the name of the writer is Khushwant Singh. बहुत ही अच्छे इंग्लिश के राइटर हैं, हमारे इंडिया से थे, तो इनको हम एक ग्रुप बन जाता है, इनको बोलते हैं Indian writers writing in English. के जन्म से और रहने के हिसाब से तो इंडियन थे, लेकिन लिखते थे इंग्लिश में, मूल निवासी भारत के, लेकिन भाषा इंग्लिश उन्होंने इस्तेमाल की है अपनी लेखनी के लिए। Question number three, why does the writer say that they were good friends? बिल्कुल शुरू में आया था कि दादी और लेखक एक अच्छे दोस्त की तरह रहते थे, तो वो कारण क्या है कि दे वर कॉन्स्टेंटली टुगेदर। ऊपर बताया था कि जब उनके पिताजी गांव छोड़कर शहर में जाते हैं और वहां रहने खाने का इंतजाम होने तक लगभग दो वर्ष उन्हें लग जाते हैं, और इन दो सालों के दौरान दादी और पोता गांव में इकट्ठे रहते थे, फिर शहर में भी दोनों इकट्ठे ही जाते थे। तो दे वर कॉन्स्टेंटली मीन्स लगातार, टुगेदर एक साथ थे। She used to wake him up, writer को उठाती, गॉट हिम रेडी तैयार करती, बाथड हिम, ड्रेस्ड हिम, सारे काम दादी ही करती थी, तो वो दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। Question number four, what did she do when she bathed and dressed him? जब बाथ और ड्रेस उनका होता था तो क्या करती थी? She said her morning prayer, morning की प्रेयर करती थी, और वो भी कैसे? इन अ मोनोटोनस, जो अभी हमने ऊपर बात की, मोनो मीन्स एक, टोनस मीन्स टोन, एक ही लय में सिंग सॉन्ग, एक सॉन्ग की तरह वो लगातार उन्हें गाना सुनाती थी, मॉर्निंग की प्रेयर करती रहती थी। ये एक और दो नंबर का क्वेश्चन बन जाता है, कई बार पाँच का भी आ जाता है कि आपको कैसे पता लगता है कि दादी माँ जो है वो बहुत ही धार्मिक स्त्री थी, she was a religious lady. तो अभी तक तीन पैराग्राफ में तीन पॉइंट आ चुके हैं कि वो रिलीजियस थी। पहला तो जो हमने अभी पढ़ा कि वो मॉर्निंग प्रेयर्स करती थी। दूसरा, वो हमेशा हाथ में मनकों की माला लिए रहती थी, जिसको हम माला फेरना भी कहते हैं। कल हमने बात भी की थी कि एक जो है मनिया पकड़ा हाथ में और प्रेयर की या गायत्री मंत्र का जाप किया और फिर दूसरा मन का पकड़ के जाप किया, और जब तक के माला पूरी घूमती है तब तक वो प्रेयर करते रहते हैं। इसे बोलते हैं माला घुमाना या माला फेरना। तो these were the questions for today's comprehension passage. आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे से इनको पढ़ रहे होंगे और अगर आप बहुत ही अच्छे से इनको बिना ज़्यादा जोर डाले याद करना चाहते हैं तो अभी तीन पैसेज हो चुके हैं। आप इन्हें इंग्लिश की एक कॉपी बना लें, उसमें लिख लें ताकि आपके पास ये चीज़ें जो हैं हमेशा के लिए सुरक्षित हो जाएं, कॉपी पर भी और आपके माइंड में भी। Thank you, thank you very much. और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर दें ताकि सारे के सारे चैप्टर्स उनके पास सीधे पहुंच जाएं। धन्यवाद।